रक्षाबंधन के पावन पर्व के दिन बहनें अपने भाइयों की कलाई पर राखी बांधकर उनकी लंबी उम्र की कामना करती हैं। वहीं भाई अपनी बहन को ताउम्र उसकी रक्षा का वचन देता है। आज आपको बताते हैं कि रक्षाबंधन पर अपने भाई को राशि अनुसार आप किस तरह से राखी बांधे। आपके भाई अगर मेष राशि के हैं तो उसे लाल रंग की राखी बांधे और मिठाई में मालपुए खिलाएं। ऐसा करने से भाई को मानसिक शांति मिलेगी। वृषभ राशि है अगर आपके भाई की तो सफेद रेशमी डोरी वाली राखी बांधे और रसमलाई की मिठाई खिलाएं। ऐसा करने से नौकरी व्यापार में लाभ मिलेगा और ऊर्जा से ओत प्रोत रहेंगे। आपके भाई की राशि मिथुन है तो बहनें उन्हें हरे रंग वाली राखी बांधे और हरी बर्फी या गुलाब जामुन की मिठाई खिलाएं। ऐसा करने से सामाजिक कार्यों में रुचि बनी रहेगी और विचार शक्ति बढ़ेगी। आपके भाई की राशि कर्क है तो इस साल राखी के त्योहार पर भाई की कलाई पर सफेद रेशम वाली राखी बांधे। मिठाई में कलाकंद या बादाम कतली खिलाएं। ऐसा करने से मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी और भावनात्मक रिश्ते मजबूत होंगे। सिंह राशि वाले भाइयों को ऑरेंज राखी बांधे और मिठाई में घेवर की मिठाई या बालूशाही खिलाएं। इससे शिक्षा के क्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी और करियर जॉब लाभ मिलेगा। अगर आपके भाई की राशि कन्या है तो अपने भाइयों को गणेश जी के प्रतीक वाली राखी बांधे और मोतीचूर के लड्डू खिलाएं। इससे वैवाहिक जीवन सुखद रहेगा और अच्छा शुभ परिणाम मिलेगा। आपके भाई की तुला राशि है तो रेशमी हल्के गुलाबी डोरे वाली राखी बांधे। मिठाई में उन्हें काजू कतली या मावा बर्फी की मिठाई खिलाएं। ऐसा करने से व्यवसाय की चिंता दूर होती है और स्थिति सामान्य बनी रहती है। आपके भाई की राशि वृश्चिक है तो चमकीला लाल रंग वाली राखी बांधे। मिठाई में उन्हें पंचमेवा बर्फी या अंजीर कतली मिठाई खिलाएं। ऐसा करने से उनके क्रोध और रोग से आराम मिलेगा। भाई की राशि धनु है तो पीले रक्षा सूत्र की राखी बांधें और मिठाई में बेसन चक्की या जलेबी खिलाएं। ऐसा करने से नौकरी और व्यापार की बाधा दूर होगी। आपके भाई की राशि मकर है तो पर्पल रक्षा सूत्र वाली राखी बांधे। मिठाई में उन्हें काला गुलाब जामुन खिलाएं। ऐसा करने से जीवन की सभी बाधाएं दूर होंगी। भाई की राशि कुंभ है तो नीले धागे वाली राखी बांधे। मिठाई में उन्हें सोहन हलवा या सोहन पपड़ी मिठाई खिलाएं। ऐसा करने से उनको धन संपत्ति का लाभ होगा। अगर भाई की राशि मीन है तो पीले रक्षा सूत्र की राखी बांधे और मिठाई में उन्हें केसर बाटी मिठाई खिलाएं। ऐसा करने से मन स्वच्छ होगा और वो हमेशा स्वस्थ रहेंगे। राखी बांधने की पूजा विधि की अगर बात करें तो राखी बांधने से पहले भाई को उत्तर या पूर्व दिशा की तरफ मुख करके बिठा लें। फिर भाई के माथे पर तिलक लगाएं, उन्हें रक्षा सूत्र बांधें, भाई की आरती उतारें, मुंह मीठा करवाएं और राखी बंधवाने के बाद भाई अपनी इच्छा अनुसार बहनों को भेंट देते हैं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.